Hello everyone, welcome back to my channel Ravrit. So ये है मेरा लास्ट डे kashmir Srinagar में एंड हम कर रहे हैं kashmir का लोकल टूर। सो, अभी आपने मेरा अगर पिछला Vlog नहीं देखा है जो कि निशात गार्डन यानी कि मुग़ल गार्डन का है, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा Vlog है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो पहले उसे देख ले, उसका मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। So let's start the video. तो अभी हम निकल चुके हैं मुग़ल गार्डन से, अब हम जा रहे हैं Chasmesahi Bagh एंड इसमें भी आपको बहुत variety of different variety of flowers मिलेंगे। मुग़ल गार्डन यहाँ का सबसे बिगेस्ट गार्डन है kashmir का एंड उसके बाद आता है चश्मे शाही जो कि अब हम विज़िट करने जा रहे हैं एंड इसके बाद हम जाएंगे Pari Mahal. अब हमें जाना है यहाँ से स्टेयर्स से ऊपर एंड हमने यहाँ की टिकट्स ले ली है एंड यहाँ पे एंट्री टिकट्स लगती है जिसका थर्टी रुपीज़ पर हेड प्राइस है। सो, ये है इसका इनसाइड व्यू एंड यहाँ पे भी बहुत variety of roses and other flowers लगे हुए हैं। जैसे निशात बाग में आप कश्मीरी ड्रेस में पिक्चर्स क्लिक करा सकते हो, यहाँ भी जगह जगह पे सेटअप्स लगे हुए हैं जिसमें आप अपनी पिक्चर्स क्लिक करवा सकते हो कश्मीरी ड्रेस में। ये Chasmesahi Bagh दो चीज़ों के लिए बहुत फेमस है, एक इसकी ब्यूटी एंड सेकंड इसका Natural spring. चश्मे शाही का इंग्लिश में मीनिंग होता है Natural spring. हम जा रहे हैं वो फेमस Natural spring देखने। ये जो फ्रंट साइड में आपको दिख रहा है यहाँ पे है Natural spring एंड ये यहाँ के लिए बहुत फेमस क्योंकि इसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ बहुत है यहाँ के इस वाटर में। एंड यहाँ पे कहा जाता है कि ये बहुत सारे डिजीज़ेस को भी क्योर करता है, ये वाटर इतना ज़्यादा अच्छा है। तो ये है Natural spring जिसके लिए चश्मे शाही फेमस है एंड ये मुग़ल्स के द्वारा बनाया गया है। यहाँ का वाटर इतना ज़्यादा चिल्ड था कि टच करने में भी नहीं बन रहा था हमसे। सब यहाँ पे अपने बॉटल्स में इसको भर के घर ले जा रहे थे अपने अपने साथ एंड हमने भी थोड़ा सा ये वाला पानी ले लिया एंड हमने यहीं पे पी लिया थोड़ा सा। सच में ये बहुत ही fresh and refreshing water type feel हो रहा था। इसको पीने के बाद हमें बहुत ही फ्रेशनेस लग रही थी। एंड अब रवि भी यहाँ पे टच करके देख रही है ये पानी कितना ज़्यादा ठंडा है एंड इन्होंने भी थोड़ा सा पी लिया। एंड जैसा हमने पहलगाम में देखा था यहाँ पर भी पिजन्स एंड बहुत सारी डिफरेंट बर्ड्स थी जिसके साथ आप पिक्चर्स क्लिक करा सकते हो। सो, अब हम जा रहे हैं यहाँ से बाहर एंड अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट जगह जो कि है Pari Mahal. सो लेट्स सी कि Pari Mahal कैसा होता है। उसका नाम मैंने बहुत सुना हुआ है क्योंकि लाइक मैं जब भी Srinagar के बारे में सर्च करती थी तो ये दो तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा आती थी, like Dal lake, Pari Mahal and all. So let's see कि Pari Mahal कैसा होता है। सो हम बैठ चुके हैं अपनी कार में एंड हम जा रहे हैं Pari Mahal.
सो अब हम पहुंच गए Pari Mahal. सो let's see कि Pari Mahal कैसा होता है एंड यहाँ पे हमें क्या न्यू देखने को मिलता है। यहाँ पर भी हमें टिकट लेनी होगी एंड यहाँ पे एंट्री फीस है फिफ्टी रुपीज़ पर हेड एंड हमने टिकट्स ले ली एंड उसके बाद हम आ गए अंदर। एंड कहा जाता है कि Pari Mahal से जो पूरा Srinagar का व्यू मिलता है एंड जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। सो let's see कि वो कैसा होता है। एंड लाइक अदर प्लेसेस यहाँ पर भी वो फ़ोटो क्लिक वाले बने हुए हैं जहाँ पे आप अपनी कश्मीरी ड्रेस में फ़ोटोज़ क्लिक करा सकते हो। नेचुरल ब्यूटी तो kashmir में हर जगह पर है। एंड यहाँ से डल लेक का भी बहुत अच्छा व्यू मिलता है। एंड ये Pari Mahal भी मुग़ल्स के द्वारा ही बनाया गया है। एंड यहाँ पर आपको बहुत सारी जगह पे पिक्चर्स क्लिक हो रही होंगी कश्मीरी ड्रेसेस में। आपको हंड्रेड रुपीज़ पर हेड लगता है, पर फोटो का वो चार्ज करते हैं। एंड रील्स का वो शायद डिफरेंट टू हंड्रेड पर रील का वो चार्ज करते हैं ड्रेस में पिक्चर्स लेना। एंड यहाँ से सच में kashmir का व्यू जो Srinagar का हमें मिल रहा था वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। फुल डल लेक का हमें यहाँ पे व्यू मिल रहा था एंड वो इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था एंड इतनी अच्छी हवा चल रही थी। लाइक ये सनी डे है, फुल वेदर थोड़ा हॉट साइड पे था बट इतनी ठंडी हवा चल रही थी यहाँ पे कि हमें बहुत अच्छा लग रहा था यहाँ पे बैठना। ये व्यू मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि यहाँ पे मैंने बहुत सारे रील्स बनाई, बहुत सारे वीडियोस क्लिक किए एंड अब हमें लगी थी थोड़ी सी भूख। सो अब हमने सोचा कि अब हम यहाँ से जल्दी जल्दी निकलते हैं एंड हम डायरेक्ट जाते हैं लंच करने। हमारे लंच का सेटअप एक होटल में था, हमारा बुफे लंच था। सो लेट्स सी कि वहाँ पे हमें कैसा लंच मिलता है। सो इसका अच्छा सा व्यू कि मैंने कुछ क्लिप्स लिए हैं एंड उसके बाद अब हम निकल गए हैं फॉर आवर होटल जहाँ पे हमारा बुफे सेटअप है। सो लंच करने के बाद अब हमने की होटल जाके थोड़ी देर रेस्ट क्योंकि शाम में है हम। तो मिलते हैं नेक्स्ट Vlog में। Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you.